आज की इस वीडियो में हम formula tab के ही बारे में जानेंगे। इससे पहले मैंने जो वीडियो बनाई थी उसमें मैंने ऑटो सम तक आपको दिखाया था। दोस्तों यहाँ पे मैं वीडियो को थोड़ा शॉर्ट करके बना रहा हूँ क्योंकि आपको समझ आ सके। formula tab में मैंने आपको ऑटो सम तक दिखाया था, ऑटो सम का यूज़ कैसे किया जाता है। ऑटो सम में आप देख सकते हैं सभी फार्मूले आपको मिल जाएंगे। सम का फार्मूला मैंने आपको दिखाया था, आप सम का यूज़ कैसे कर सकते हैं। सम के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं एवरेज का फार्मूला। अगर आपको यहाँ पे अपने डेटा में एवरेज निकालनी हो, आप यहाँ पे एवरेज निकाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हमें एवरेज निकालनी है, इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ एवरेज पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सेल जो है वो सिलेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद आपको एंटर प्रेस करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एवरेज आ जाएगी। ऑटो सम में आप देख सकते हैं सभी फार्मूले आप यूज़ कर सकते हैं। ऑटो सम में यहाँ पे मोर फंक्शन पे अगर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने ये वाला बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे आपको जो भी फार्मूला चाहिए आप यहाँ पे सर्च करके उस फार्मूले को यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों एक्सेल के अंदर इतने फार्मूले हैं, अगर मैं आपको एक एक करके दिखाऊं तो एक महीना लग जाएगा, लेकिन यहाँ पे मैं आपको उनको दिखाने की कोशिश करूँगा जो कॉमनली यूज़ किए जाते हैं। Recently क्या होता है, अगर यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, Recently में जो फार्मूले हमने अभी इससे पहले यूज़ किए हैं उनका यहाँ पे लिंक आ जाता है, उनका नाम आ जाता है। यहाँ पे इन फार्मूलों को कैटेगरी वाइज डिवाइड किया गया है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइनल से रिलेटेड जो आपके फार्मूले होंगे वो यहाँ पर आप देख सकते हैं आ जाएंगे। जैसे यहाँ पर बैंक लोन से रिलेटेड या फिर इंटरेस्ट से रिलेटेड यहाँ पे वो कैटेगरी वाइज पाए जाते हैं। इसके बाद है यहाँ पे लॉजिकल। लॉजिकल में क्या होता है, जैसे ट्रू फॉल्स है, लॉजिकल में आप ट्रू फॉल्स लगा सकते हैं। जैसे कोई रिजल्ट बनाया जाता है उसमें कुछ पास होते हैं कुछ फेल होते हैं, उस तरह से आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद है यहाँ पे हमारे पास Text, इसको भी देख लेते हैं। यहाँ पे मैं आपको पूरा दिखाने की कोशिश करूँगा। एक्सेल में मैं formula tab पे अलग से एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आपको पूरा दिखाऊंगा। यहाँ पे मैं आपको थोड़ा-थोड़ा करके दिखा रहा हूँ ताकि आपको समझ आ सके। अभी मुझे यूट्यूब पे उतना अच्छा रिस्पांस नहीं आ रहा है। जब मेरा चैनल थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो उसके बाद मैं थोड़ी बड़ी वीडियो बनाऊंगा आपके लिए। Text में यहाँ पे आप देख सकते हैं लेफ़्ट, लोअर, प्रॉपर, राइट। जैसे कि यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कंप्यूटर। जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया कंप्यूटर, इसके बाद जाएंगे Text में, यहाँ पे हम लेफ़्ट पे क्लिक करेंगे। अब इसमें हमें देखना है कि लेफ़्ट में कितने कैरेक्टर हैं। यहाँ पे हम लिख देंगे जे सिक्स।
क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं जे कॉलम में है और सिक्स रा में। इसके बाद यहाँ पे हम लिख देंगे नंबर ऑफ़ कैरेक्टर, कितने कैरेक्टर आपको चाहिए वो यहाँ पे आप टाइप करेंगे। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ थ्री। उसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं सी ओ एम लेफ़्ट में कितने कैरेक्टर हैं वो यहाँ पे आ जाएंगे। इसी तरह आप वन बाय वन करके देख सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम यहाँ से आगे शुरू करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को शेयर करें।